अस्ट्राम लेकुम स्टूडेंट्स होखफुली ओल फ्यूर दूइंग वैल दिस इस यूर जेनल साइंस लेक्चर पेट्रोलियम पेट्रोलियम एक माया फोसिल फ्यूल है जो लॉको सौल पहले कम गहरे समंदरों में समंदरी पोदों और खुर्द बीनी जानदारों ऐसे जानदार जो के मैक्रो औरनिजम्स होते हैं जिनको आप मैक्रोसकोप की हल्प से देख सकते हैं की बाकियात के जमीन में दब जाने और फिर तपश और दबाओ की वज़ा से वजूद में आया तो पेट्रोलियम बेसिकली समंधर में पाये जानेवादे समंधरी पोड़े और खुर्द बीनी जानदारों की बाकियात जब जमीन में बरी हो जाते हैं उनकी बरी होने के बाद तपश और दबाओ की वज़ा से वजूद में आते हैं पेट्रोलियम के साथ ही पेट्रोल बोला जाता है डीजल, फरनस आइल और केरसिन आइल मिन्स मिट्टी का तेल बगएरा सब पेट्रोलियम के प्रॉडक्ट्स हैं जो गाड़ियों, जहाजों, बिजली घरों, कारखानों और घरों में बतोर इंधन इस्तमाल होते हैं, इनके इलावा ग्रीस, मूम, पेराफिन, पेट्रोलियम, जेली, तारकोल, एसफाल्ट, मस्नुई रेशे, मसलन, नाइलॉन, पॉली एस्टर और प्लास्टिक भी पेट्रोलियम से बनते हैं कुदर्ती गैस, मुखलिफ गैसों का मज़़ूआ है, जिसमें, मिथेन, इथेन, प्रोपेन वगईरा शामिल है पाकिसान में कुदर्ती गैस के काफी जखायर पाये जाते हैं, पट्रोलियम और कोईला के लावा कुदर्ती गैस भी तवानाई का एहन जरिया है ये बिजली गरों में बिजली पैदा करने, सीमेट और कीमियाई खादो की तेयारी और दूसरे कार खादों को चलाने के इलावा गरों में चूले जलाने के काम भी आती है आज कल बहुत से गाड़ियां भी गैस पर चलाई जा रही हैं विसकली यह सारे के सारे यूजिस हैं कुदरती गैस के फोसिल फ्यूल के महोल पर असराथ अगर्चो फोसिल फ्यूल तोवनाई का सस्ता और असानी से दस्तियाब वसीला है ताहम इसका रोज बरोज बढ़ता हुआ इस्तमाल महोलियाती मिसाल भी पैदा कर रहा है अगर हम फोसिल फ्यूल के बैनिफिट्स की बात करें तो फोसिल फ्यूल के बैनिफिट्स भी मुजूद है और इसके हामफुल इफेक्स भी मुजूद है जैसा के फिजाई लूदगी के तहट जिकर हो चुका है तो basically fossil fuels का ज्यादा इस्तमाल जो है वो air pollution का cause बनता है fossil fuels के जलने से बहुत सी गैसें और धुमा पैदा होता है जो महोल को अलूदा कर देता है इसके इलावा कोईले और तेल की खुदाई के दुरान बहुत सी जमीन जंगलाद और जानदारों की खुदरती अमाजगा है means so animals के natural habitat है वो effect होता है जाया हो जाता है so basically ये सारे के सारे harmful effects हैं अगर fossil fuel का जरूरत से ज्यादा इस्तमाल किया जाए so students आप इस lecture को अच्छे से understand करेंगे learn करेंगे then इसको write down करेंगे okay जी Allah आफिस